नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल firstinvestment पे and I am your mentor shivansh bhasin। आज की इस वीडियो बनाने का पर्पस एक ये है कि हम लोग मार्केट पे एक टर्न अराउंड देख सकते हैं। जिस तरीके से हम लोग मार्केट को देख रहे थे कि nifty, bank nifty, सेंसेक्स, हमारी पूरी की पूरी मार्केट डाउन साइड की तरफ रैली कर रही थी। एक ऐसी न्यूज़ हमें पता चली है जिसकी वजह से हमें लगता है कि मार्केट शायद यहां से शॉर्ट टर्म के लिए रिवर्स कर सकती है। क्या न्यूज़ है उसके पीछे वो सारी बातें करेंगे। जो फ्राइडे को हम लोगों ने देखा था कि मार्केट के अंदर थोड़ी सी बाइंग आई थी, उसके पीछे भी वही रीजन था एंड अब वो चीज़ पूरी की पूरी श्योर हो चुकी है। तो जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देख लिया होगा कि Banking Sector के लिए एक पॉजिटिव न्यूज़ आई है। यस, Banking Sector के लिए एक पॉजिटिव न्यूज़ आई है और जहां पर मैं आप लोगों को बताना चाहूं तो भूषण स्टील एंड पावर, जिस कंपनी के बारे में आप लोग बहुत टाइम से जानते ही है, जिसने बैंक्स के साथ फ्रॉड करा था एंड उस कंपनी को बैंक्रप्सी डिक्लेयर कर दिया गया था, एनसीएलटी के अंदर डाल दिया गया था। तो यानी कि जो बैंक्स से उन लोगों ने पैसा ले रखा था वो बैंक्स ने बैड डेब्ट्स के थ्रू में उन अकाउंट्स को बंद कर दिया था, बिकॉज वहां से पैसे आने नहीं थे, कंपनी बैंकरप्ट हो गई है, इंसॉल्वेंसी में जा चुकी है, सो वहां से पैसे आने नहीं थे। बट एक डेढ़ साल से बात चल रही थी कि उस कंपनी को एक्वायर कर सकता है TATASTEEL या फिर JSW Steel। तो कल एक न्यूज आई है कि जिसमें JSW Steel ने इस कंपनी को एक्वायर कर लिया है, खरीद चुकी है। एंड खरीदेगी कैसे जब कंपनी एनसीएलटी में जा चुकी है, उसने उसके creditors को पैसे दे के उस कंपनी को खरीद लिया है। यस, सो टोटल अगर मुझे अप्रॉक्स पता नहीं है, अभी हम लोग एक आर्टिकल की तरफ चलेंगे एंड उस आर्टिकल में मैं आपको बताऊंगा कि जो जो डाटा लिखा हुआ है, आपको भी आर्टिकल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा कि आप आराम से उसे रीड कर पाए। ओके, सो अप्रॉक्स 41,000 करोड़ का बैंक्स के तरफ से लोन था जो कि Bhushan Power and Steel को चुकाना था। उसमें से JSW Steel ने 41% का वादा करके, उस पैसों का 41% का वादा करके JSW Steel ने एक्वायर कर लिया है जे भूषण स्टील को, उस कंपनी को वो खरीद चुकी है। यस गाइस, सो अब यहाँ पे अराउंड अगर हम मान के चले तो 19,000 के आसपास तक का डेप्ट पे करा है भूषण स्टील का JSW Steel ने। एंड जिसमें से सबसे बड़ा कंट्रीब्यूटर, जिसमें सबसे बड़ा बेनिफिट bank है SBI, जो कि अराउंड 9800 करोड़ के आसपास तक का लोन था। एंड PNB सेकंड नंबर में आता है जिसका 4000 था, बट PNB के साथ और भी बैंक्स मर्ज कर चुके हैं तो PNB का भी बढ़ के जो हम उसको पे करना है वो अराउंड 7500 के आसपास आ चुका है। सो यस, ये दो सबसे बड़े बैंक्स हैं जिसको सबसे ज्यादा फायदा हो सकता है। और ये जो इनको इनकम होगी, ये जो प्रॉफिट इनको आएगा, जो ये पैसा JSW Steel इनको दे रही है, ये डायरेक्टली इनके प्रॉफिट्स पे शो हो जाएगा bank में। तो जब इनका रिजल्ट आने वाला है क्वार्टर का, तो हम लोग देख सकते हैं कि इनके प्रॉफिट में एक अच्छी ग्रोथ हमें देखने को मिलेगी। सो Banking Sector पे PNB एंड SBI पे हम लोग कल ट्यूसडे को बेट करके चल सकते हैं, बिकॉज मंडे को पड़वा है एंड ट्यूसडे को हम लोग फिर बेट करके चल सकते हैं। सो ट्यूसडे पे आप देखिएगा कि Banking Sector के अंदर एक अच्छी मूवमेंट आ सकती है और Banking Sector ही मार्केट को ऊपर लेकर जा सकती है। सो ये सारी चीजों को ध्यान रखते हुए चलती हैं, आर्टिकल की तरफ चलते हैं। एक बार टेक्निकल एनालिसिस पे भी देख लेंगे कि SBI और PNB क्या कह रहा है, कौन से बढ़िया लेवल है जिस पे हम लोग बाय करके चल सकते हैं एंड कहां तक पॉसिबिलिटी है कि ये दोनों स्टॉक्स जा सकते हैं। तो चलिए आर्टिकल की तरफ बढ़ते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एंड हम लोग आ गए हैं उस आर्टिकल पे जिसपे मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि कौन से कौन से बैंक्स को एग्जैक्ट प्राइस मिलेगा, एग्जैक्ट रुपीस मिलेंगे जो JSW Steel ने पे करा है। सो, आप आर्टिकल का सबसे पहले टाइटल पढ़िए और ये जो सोर्स है वो है बिजनेस स्टैंडर्ड जो कि न्यूज़पेपर आता है एंड उसका ये सोर्स के थ्रू लिया गया। तो आप टाइटल सबसे पहले पढ़िए, JSW Steel pays off 19,350 crore rupees to financial creditors of Bhushan Power and Steel. Yes, अब फाइनेंशियल creditors जो हैं फाइनेंशियल के, अगर आपको मैं थोड़ा नीचे लेकर जाके दिखाता हूं, यहां पर आपको पूरा का पूरा डाटा शो है कि the top creditors are State Bank of India with an exposure of 9825 crore, PNB with an exposure of 7355 crore. PNB पे अब आपको पता है कि PNB से दो बैंक मर्ज कर चुके हैं already, Oriental Bank of Commerce and United Bank of India. So ये दोनों बैंक से भी इस पर्टिकुलर कंपनी ने लोन लिया था, तो यही ऐड हो जाएगा PNB पे। तो अगर आप इस चार्ट की तरफ देखेंगे तो जो ले रखा है State Bank of India ने 9825 करोड़ का, जो कि उसे क्लेम मिल रहा है, जो कि डायरेक्टली उसके प्रॉफिट्स पे शो करेगा। PNB including Oriental Bank of Commerce, United Bank of India 7355 crore का, Canara Bank including Syndicate Bank, क्योंकि Syndicate Bank उससे मर्ज हो चुका है, सो four hundred, uh, four thousand crore rupees Canara Bank को मिलेगा, 3400 करोड़ रुपीस मिलेगा Union Bank को। सो ये पूरा आर्टिकल मैं नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिख दूंगा कि आप उसके बारे में पूरा पढ़ सके अच्छे से एंड अपना डिसीजन ले सके। ठीक है, एक दूसरा आर्टिकल की तरफ और बढ़ते हैं जो कि लगता है कि इस स्टॉक के अंदर भी एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है, जो कि है JSW Steel. आप सिर्फ टाइटल की तरफ ध्यान दीजिएगा, आप टाइटल पे देख सकते हैं विद BPSL टेक ओवर, यानी कि Bhushan Power Steel and Limited take over, JSW Steel could end up financial year 2021 with the number 1 steel maker company. Yes, अगर मैं करंटली बात करूं तो करंटली TATASTEEL है जो कि बिगेस्ट स्टील मेकर है, कैपेसिटी पे 20 मिलियन टन पर एनम की कैपेसिटी है TATASTEEL की, जिस इंडिया के अंदर अंदर की बात कर रहा हूं मैं सिर्फ। और जो सेकंड नंबर पे आती है वो है सेल, जिसकी अराउंड 19.63 कैपेसिटी है मिलियन टन पर एनम के हिसाब से। JSW Steel आता है इंडिया के हिसाब से थर्ड नंबर पे, जिसकी 18 मिलियन टन है। बट जब ये टेक ओवर हो जाएगा, जैसे ये टेक ओवर हो चुका है, सॉरी बात तो एक डेढ़ साल से चल रही है, बट ये टेक ओवर हो चुका है एंड BPSL का जैसे ही टेक ओवर हुआ तो BPSL से जो उनको फायदा होने वाला है, शायद इनकी जो कंपनी है वो मुंबई, जो इनकी फैक्ट्री है, मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है फैक्ट्री, वो मुंबई में शायद है, एंड वहां से इनको 10 मिलियन पर एनम तक का भी कैपेसिटी ये लोग जनरेट कर सकते हैं इस कंपनी से। एंड एक और कंपनी को इसने एक्वायर करा था जिससे वो 1 मिलियन टन तक का भी कर सकती है। तो ये इंडिया की नंबर 1 स्टील मेकर कंपनी बन सकती है। ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट 27 मिलियन टन पर एनम के हिसाब से कैपेसिटी कर सकती है JSW Steel. बट अब आप देखिएगा, मैं थोड़ा सा आर्टिकल में आप लोगों को दिखाता हूं नीचे लेकर जाके। अ, यस, थोड़ा सा इधर साइड आपको होगा, जस्ट वेट अ सेकेंड। आप यहां पर देख सकते हैं around about 13 million tons of that come from, uh, yes, आप यहां इस वाली लाइन को पढ़ना इंपॉर्टेंट है। Tata Steel is five, far by is the biggest Indian steel maker with a global capacity of 33 million tons a year, जिसमें से आराम से 13 मिलियन तो आते हैं इंडिया के बाहर से, जो कि मोस्टली यूरोप से आते हैं, एंड 20 मिलियन टन तो मैंने आपको बता दिया विद इन इंडिया है। Second number, uh, in the second place is not JSW Steel, it's SAIL, जो कि सेल है। बट जैसी ही कैपेसिटी हो जाएगी वहां पर हम लोग देखेंगे कि JSW Steel भी आ जाएगी। अब यहां पर अब आप देख सकते हैं इस लेवल पे the majority of that expansion will be at the Dolvi Maharashtra based unit which is doubling the capacity of to 10 million tons per annum के हिसाब से, जो कि इस टाइम BPSL है। अब आगे की लाइन पढ़िएगा, there is also 1 million ton that will come from Monnet Ispat, another insolvent company that was picked by the JSW Steel. So JSW Steel और TATASTEEL के बीच में कंपटीशन भी हो सकता है, और जिस तरीके से आप लोगों को लग ही रहा है कि कमोडिटी की प्राइसेस बहुत टाइम पहले से इंक्रीज करते हुए आ रहे हैं शुरुआत से, तो हम लोगों को लगता है ये दो कंपनी मर्ज करते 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 एक्वायर करते करते कंपनीज को एक बहुत बढ़िया कंपनी बन सकती है आने वाले कुछ टाइम पे। अगर आप देखेंगे इंटरेस्टिंग फैक्ट भी यहां पर बता रखा है, Tata Steel and JSW Steel have ambiguous plan expansion plan, while Tata Steel wants to double its production capacity to 40 million tons. JSW Steel has an eye on the 15 million tons mark. So इसके बीच में हम लोग जो एक राइवलरी देख रहे हैं दोनों कंपनीज के बीच में, उसमें हम दोनों को सबसे ज्यादा प्रॉफिट हो सकता है। सो, कभी भी ये दोनों कंपनीज हम लोगों को डिप में मिलती है, हम लोग इसे बाय करने के बारे में डेफिनेटली सोचेंगे। एंड आई थिंक ये लॉन्ग टर्म पे जैसे इनका कंपटीशन बढ़ते रहेगा, ये लाइवली बेसिस में, में जाते रहेंगे, हम लोगों को इन दोनों कंपनीज में से प्रॉफिट होना स्टार्ट होते रहेगा। तो चलिए दोनों के बारे में भी बात करेंगे, प्लस हम लोग सबसे पहले SBI and PNB के बारे में बात कर लेते हैं। सो मैंने PNB का चार्ट ओपन कर दिया है जो कि डेली चार्ट है, एंड जिस तरीके से मैं ट्रेंड लाइन बना रहा हूं तो एग्जैक्ट अपने सपोर्ट लेवल पे ये एंटर करी हुई है, एग्जैक्ट अपने सपोर्ट लेवल पे है। बट अगर आप थोड़ा सा जूम करके देखेंगे तो एक स्ट्रॉन्ग फॉल के बाद एक इनसाइड कैंडल बनी है जो कि एक रिवर्सल होता है, मतलब not, it's not a reversal, it's a continuation, obviously मैं बताना भूल गया। सो अगर ये इस लेवल को ब्रेक करके नीचे जाती है, यानी कि 35.45 को ब्रेक करके 35.45 को ब्रेक करके नीचे जाती है, तो एक सेलिंग प्रेशर हमें और अच्छा देखने को मिल सकता है। सो बट हमें दोनों टाइप अपना डिसीजन लेना है, क्योंकि अगर वो नीचे जा रहा होगा तो हम लोग बाय करने के बारे में नहीं सोचेंगे डेफिनेटली। तो अब आपको करना क्या है वो मैं आप लोगों को बता देता हूं। For that let me open a early time frame.
जब मैं अर्ली टाइम फ्रेम ओपन कर रहा हूं आपको पता है कि सपोर्ट लेवल क्या है। अब हमें फाइंड करना है कि रेजिस्टेंस क्या है, रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट होगा तभी हम लोग बाय करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। So I think this is the particular resistance, ये एक रेजिस्टेंस लाइन है। आप यहां पर क्लियर बेसिस पे देख पा रहे हैं कि यहां पर ये सपोर्ट ले, ये रेजिस्टेंस था, यहां पर इसने सपोर्ट लिया, जैसे ही इस सपोर्ट को इसने यहां पर ब्रेक करा, जैसे ही इसने ब्रेक करा दैट सपोर्ट बिकम रेजिस्टेंस। आप देख सकते हैं एक अच्छी अपमूव आ रही है और एक फ्लैग पैटर्न के अंदर ही काम कर रहा है ना डेली आर्ली चार्ट्स पे। सो जैसे ही इस लेवल का ब्रेकआउट देगा एक अच्छी बाइंग हम लोगों को देखने को मिल सकती है और यहां से एक ये अच्छे लेवल से ऊपर जा सकता है इस तरीके से, ठीक है। सो हम लोगों को इस पे ध्यान देना है, इस पर्टिकुलर स्टॉक पे लेवल्स मैं आप लोगों को बता दूंगा, यहां पर मैं लिख दूंगा लेवल्स जिस लेवल के ऊपर आपको बाय करना है। एंड टारगेट्स हम लोग अगर एक्सपेक्ट करने की कोशिश करें तो प्रोबेबली, प्रोबेबली 37.5 का आ रहा है, तो यानी कि अगर एक रुपये मतलब ढाई परसेंट है और ढाई परसेंट बहुत ज्यादा होता है, मैं अगर आप लोगों को बताऊं intraday मूवमेंट के अंदर। सो अगर पॉइंट फिफ्टी रुपीज का स्टॉप लॉस रखते हैं एंड वन रुपी या वन पॉइंट फाइव रुपीज तक का टारगेट रखते हैं, so definitely it's a best stock. चलते हैं SBI के अंदर एंड SBI के अंदर स्टडी करते हैं। SBI के अंदर भी एक सिमिलर टाइप ऑफ पैटर्न, अ, हम लोगों को दिख रहा है एंड आप यहाँ क्लियर वे में देख सकते हैं it's forming an head and shoulder pattern. ये एक, अ, हेड एंड शोल्डर पैटर्न फॉर्म कर रहा है एंड जैसे ही इसका ब्रेकआउट आएगा, लेट मी शो यू किस तरीके से हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना रहा है। यस, आप यहां पर क्लियर वे में देख सकते हैं कि यहां पर इसने एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न बनाया है एंड, uh, इसका जैसे ही ब्रेकआउट आता है हम लोगों को एक बाइंग अपॉर्चुनिटी इसके अंदर भी देखने को मिल सकती है। प्लस अगर मैं यहां पर इस ट्रेंड लाइन का यूज करता हूं सो आप लोग देख सकते हैं कि अगर ये 360 के ऊपर या 361 के ऊपर निकलना स्टार्ट करता है तो यहां पर भी एक अच्छी बाइंग आ सकती है एंड, uh, प्रोबेबली थिंक कि ये ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट 365 तक जा सकता है, जो कि पांच रुपए है एंड पांच रुपए पे भी आप लोगों को अच्छा प्रॉफिट हो सकता है। I am saying the minimum targets, क्योंकि अगर इतनी अच्छी न्यूज आई है तो ये 10 15 20 रुपए तक भी ऊपर जा सकते हैं, बट हम लोगों को मिनिमम टारगेट्स के लिए ट्रेड करना है बिकॉज ये न्यूज बेस्ड स्टॉक्स है, ठीक है। सो एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न का टारगेट आ सकता है क्योंकि उसका ब्रेकआउट आ सकता है तो बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। एंड प्लस एक जो सपोर्ट था और वो ब्रेक होने के बाद रेजिस्टेंस बना, जब रेजिस्टेंस ब्रेक होगा तो हम लोगों को और अच्छी अपॉर्चुनिटी देखने को मिल सकती है। चलिए JSW Steel की तरफ एक बार बढ़ते हैं एंड चेक करते हैं कि उस पर किस तरीके से बाइंग हमें देखने को मिल सकती है। Okay, so let me open daily charts for this. Daily charts पर हम क्लियरली देख रहे हैं कि एक राइजिंग चैनल के अंदर ही काम कर रहा था, एक राइजिंग वेज के अंदर काम कर रहा है एंड करंटली इसका इसने ब्रेकआउट दिया, रीटेस्ट करा and again it moved up. So yes, इस पे भी हम लोग एक बाइंग अपॉर्चुनिटी लेकर चल सकते हैं अगर ये थ्रू फोर 447 के ऊपर निकलना स्टार्ट करता है, अगर 447 यानी कि let me tell you about the target is entry point. देखिए एक शार्प अप मूव आई, अगेन इस लेवल से फॉल आया एंड अगेन उसी लेवल पे करंटली ट्रेड कर रहा है। सो, जब इसका ब्रेकआउट आएगा तो एक अच्छी बाइंग हमें देखने को मिल सकती है। सो, इसके ऊपर ब्रेकआउट पे we can go for a buy five to six rupees के हिसाब से हम लोग बाय कर सकते हैं एंड आई थिंक ये अच्छे टारगेट्स दिखा सकता है। लास्ट एक बार TATASTEEL को देख लेते हैं। TATASTEEL पे अगर आप लोग देखेंगे एक बहुत ही बढ़िया इसके अंदर हम लोगों ने अपॉर्चुनिटी देखी, आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया तरीके से ट्रेड कर रहा है। आपको मैं यहां दिखाता हूं, this is the resistance, resistance जैसे रेजिस्टेंस ब्रेक हुआ that resistance become support and it moved up. ये दोबारा ऊपर जाना स्टार्ट कर गया। करंटली जो एक रेजिस्टेंस है वो एग्जैक्ट इसी लेवल पे आ रहा है जो कि फ्राइडे का हाई था। जैसे इस फ्राइडे के हाई के ऊपर जाता है, जब मैं यानी कि फोर सेवन सेवेंटी फाइव के ऊपर जैसे ही ट्रेड करना स्टार्ट करता है, एक अच्छी बाइंग और आ सकती है और वो स्टॉक को और हाई लेवल्स पे लेकर जा सकती है। सो आई थिंक मैंने आपको फोर ट्रेडिंग टिप्स तो ऑलरेडी प्रोवाइड करवा दी है एंड पांच intraday स्टॉक्स मैं आप लोगों के लिए कल लेकर आऊंगा जो आप मंडे में बाय कर सकते हो with nifty and bank nifty trading setup. So तब तक के लिए अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, हमारी वीडियो को लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो इस वीडियो को जिन लोगों को इन मार्केट पे ट्रेड करना अच्छा लगता है, एंड अपने फ्रेंड्स रिलेटिव्स के साथ डेफिनेटली शेयर कर सकते हो। मैं मिलता हूं आप लोगों से अगली वीडियो पे, तब तक के लिए मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ।